पिछले कुछ समय से खालिस्तान समर्थक तत्वों की और जैसे हालात पैदा किये जा रहे हैं अगर वक्त रहते जरूरी कदम नहीं उठाए गए तो सायद एक बार फिर चनौती जटिल हो जा सकती हैं खास तोर पर हाल के दिनों में कानाडा ब्रिटैन और अमेरिका में इस्तित दुतावासों के सामने जैसे जोखिम खड़े हुए हैं उसके मद्द नजर भारत का चिंतित होना सभावी की ही हैं यही वज़य है कि भारत ने इन देशों में खालिस्तानी तत्वों की गतिविदियों और हिंसा फैलाने की घटनाओं को अस्विकार करार दिया हैं गुरुवार को भारत की ओर से साफ शब्दों में कहा गया कि दूसरे देशों में अपने राज नईकों और मिसन की स्रक्षा करना सरकार की सर्वोच प्रार्थ मिक्ता हैं और सम्मंधित देशों से वियना संदी की मुताविक दूतावासों की श्रक्षा सुनेशित करने की उमीद की जाती हैं हाला कि भारत को यह चिंता जताने की जरूरत पड़ी यही अपने आप में उन देशों के लिए विचार का मसला होना चाहिए कि नियमों के अनुरूप हर इस्तर पर श्रक्षा का भरुसा दिलाने के बावजूद बहां भारतिये दूतावासों के सामने जोखिम के हालात कैसे पैदा हुए गौर्तलव है कि वियना संधी के मुताविक कूर्टनीतिक शम्मंदों के मामले में कई ऐसे नियम हैं जिनके तहत दूतावासों की इमारतों और उनमें काम करने वाले लोगों को मैजवान देशों की ओर से स्रक्षा मुहया कराई जाती है इससे जुड़े नियमों की बादधता यहां तक है कि अगर दो देशों के बीच किसी मसले पर वेहत तनाव की इस्तती भी हो तब भी कोई देश शमंदित देश के उच्चा आयोग या बहां न्युक्त राजनाईकों और अन्य करमचारियों की फ्रक्षा का बंदुवस्त करता हैं है रानी की बात यहां है कि जिस दोर में भारत और अमेरिका के शमंदों में नए आयाम देखे जा रहे हैं उसके बीच भी कुछ दिन पहले अमेरिका के सैन फ्रांसिसिकों में भारतिये वानिजें दूतावास में खालेस्तानी कटरपंतियों ने आग जनी की साफ है की बिना सुरक्षां मैं चूक के दूतावास जैसी सुरक्षित इमारत में दाखिल होकर आग लगाने में किसी को काम्यावी नहीं मिल सकती यह तव है जव अमेरिका में आतंकवादी हमलों की आसंका से लेकर स्टॉप स्टॉप